2006 में फरहान अख्तर द्वारा निर्देशित डॉन अमिताभ बच्चन वाली डॉन का रीमेक थी। उसमें ज़्यादा करने को कुछ नहीं था, क्योंकि सामने एक फ़िल्म मौजूद थी। पाँच वर्ष बाद डॉन टू में कहानी को आगे बढ़ाना उनके लिए चुनौती थी, क्योंकि अब सब कुछ उनकी कल्पना पर निर्भर था। सामने कोई फ़िल्म नहीं थी। बॉलीवुड ना सही तो हॉलीवुड ही सही। इस बार फरहान और उनके साथी लेखकों अमित मेहता और अम्बरीश शाह ने कुछ हॉलीवुड फ़िल्मों जैसे डाई हाई या मिशन इम्पॉसिबल से मसाला उधार लेकर डॉन का सीक्वल लिखा। कहानी में ज़रूरी उतार चढ़ाव, सस्पेंस और थ्रिलर है, लेकिन बहुत सारी तकनीकी जैसे कंप्यूटर हैकिंग भी है, जो युवाओं को तो अच्छी लगेगी पर सिंगल स्क्रीन सिनेमा घर के दर्शकों के सिर से गुजरेगी। साथ ही कई जगह मुश्किल कामों को डॉन के लिए बहुत ही आसान बना दिया गया है। लेकिन फ़िल्म का स्टाइल, लुक, शाहरुख खान का अभिनय, ज़बरदस्त एक्शन और सस्पेंस भरा क्लाइमैक्स इन कमियों को पर भारी पड़ता है और फ़िल्म को एक बार देखने लायक बनाता है। एशिया पर कब्जा जमाने के बाद डॉन यानी शाहरुख खान की निगाह अब यूरोप पर है। उसके लिए उसे वरदान यानी बोमन ईरानी की सहायता चाहिए, जो मलेशिया की जेल में बंद है। इंटरपोल के डिटेक्टिव मालिक यानी ओमपुरी और रोमा यानी प्रियंका चोपड़ा के सामने डॉन आत्मसमर्पण कर उसी जेल में जाता है, जहाँ वरदान है। वरदान और डॉन के पास एक एक चाबी है, जिसके ज़रिए एक लॉकर खुलता है। उस लॉकर में एक टेप है, जिसकी सहायता से डॉन जे के दीवान और बर्लिन स्थित बैंक के प्रेसिडेंट को ब्लैकमेल करना चाहता है। डॉन और वरदान जेल से भाग निकलते हैं। दोनों जेके दीवान को टेप दिखाकर बैंक में रखी यूरो करेंसी छापने की प्लेट का एक्सेस कोड चाहते हैं। डॉन उन प्लेट्स की सहायता से यूरो छापकर अमीर बनना चाहता है। दीवान जज्बार यानी नवाब शाह नामक गुंडे को डॉन को ख़त्म करने की ज़िम्मेदारी सौंपता है, लेकिन डॉन उसे अपने हाथ में, अपने साथ मिला लेता है। एक्सेस कोड पाने के बाद डॉन को ऐसे तकनीशियन की ज़रूरत पड़ती है जो कंप्यूटर हैकर हो, जो भारी सुरक्षा में रखे गए प्लेट्स को चुराने में उसकी मदद कर सके। समीर अली यानी कुणाल कपूर को वह अपने साथ मिलाता है और प्लेट्स चुराने में कामयाब हो जाता है। प्लेट पाते ही जब्बार और वरदान मिल जाते हैं और डॉन से वे प्लेट्स ले लेते हैं। समीर भी पुलिस को बुलाकर डॉन को पकड़वाते पकड़वा देता है, लेकिन शातिर दिमाग डॉन के इरादे कुछ और ही हैं। इसके बाद शुरू होता है डॉन का ज़बरदस्त खेल। फ़िल्म के पहले हाफ़ में बहुत ज़्यादा प्लानिंग है, इसलिए कहीं कहीं फ़िल्म खींची हुई और बोर लगती है। इस हाफ़ में डॉन और वरदान का जेल से भागना, जब्बार द्वारा पीछा करने पर डॉन का बिल्डिंग से कूद जाना तथा डॉन और रोमा का कार चेंजिंग सीन उम्दा बन पड़े हैं। फ़िल्म स्पीड पकड़ती है सेकंड हाफ़ में जब बनाए गए पल प्राण पर एक्शन लिया जाता है। इंटरवल के थोड़ी देर बाद ही क्लाइमैक्स शुरू हो जाता है, जो फ़िल्म के ख़त्म होने तक चलता है। इसमें डॉन और उसके साथी प्लेट्स चुराने के लिए बैंक में जाते हैं। यहाँ पर वरदान और जब्बार का डॉन के खिलाफ हो जाना चौंकाता है। कई रहस्य उजागर होते हैं जो फ़िल्म को दिलचस्प बनाते हैं। फरहान अख्तर ने स्टाइलिश तरीके से कहानी को पर्दे पर पेश किया है। मलेशिया, स्विट्जरलैंड और जर्मनी की लोकेशन का उन्होंने बखूबी उपयोग किया है। डॉन का किरदार उन्होंने कुछ इस तरह प्रस्तुत किया है कि नकारात्मक होने के बावजूद दर्शकों का समर्थन मिलता है। डॉन जब पुलिस की पकड़ से निकलता है तो उन्हें खुशी मिलती है। फ़िल्म सिंगल ट्रैक पर चलती है और रोमांस या कॉमेडी की ज़्यादा गुंजाइश भी नहीं थी।
अंतिम रीलों में रोमा और डॉन की नोकझोंक अच्छी लगती है। फिल्म की लंबाई पर फरहान नियंत्रण रखते हैं और फर्स्ट हाफ बेहतर बनाते तो बात ही कुछ और होती। शाहरुख खान फिल्म की जान है। डॉन के एटीट्यूड को उन्होंने बेहतरीन तरीके से पेश किया है। उनके चलने और बोलने का स्टाइल उनके फैंस को बहुत अच्छा लगेगा। मलिक साहब, आप मेरी माँ को नहीं जानते, यह संवाद बोलते समय उनके चेहरे के एक्सप्रेशन देखने लायक हैं। फिल्म में उन्हें कई अच्छी लाइनें मिली हैं, जैसे दुश्मन अपनी चाल चले उसके पहले डॉन अपनी चाल चल देता है। दोस्तों का हाल भले ही डॉन ना पूछे, लेकिन दुश्मनों की हर खबर वह जरूर रखता है और बार बार सुनने लायक डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। प्रियंका चोपड़ा के कैरेक्टर को ठीक से पेश नहीं किया गया है। डॉन को पकड़ने के लिए दिन रात एक करने वाली रोमा डॉन को मारने का मौका आसानी से छोड़ देती है। हालांकि इसकी वजह डॉन के करिश्मे को बताया गया है, लेकिन यह बात हजम नहीं होती। रोमा खुद कंफ्यूज है और नहीं जानती कि वह डॉन से प्यार करती है या नफरत, लेकिन प्रियंका ने अभिनय अच्छा किया है। लारा दत्ता के ग्लैमर का ठीक से उपयोग नहीं किया हुआ है। बोमन ईरानी, अली खान, नवाब शाह और कुणाल कपूर का अभिनय उल्लेखनीय है। ऋतिक रोशन वाला प्रसंग जबरदस्ती ठूसा गया है। फिल्म का संगीत सबसे बड़ा माइनस पॉइंट है। एक भी ढंग का गाना नहीं है। जेसन वेस्ट की सिनेमेटोग्राफी शानदार है। फिल्म के अंतिम दृश्य में डॉन एक मोटर बाइक चलाता है जिसका नंबर डॉन थ्री दिखाया गया है। यह नंबर बताता है कि इसका तीसरा भाग भी बनाया जा सकता है। कुल मिलाकर Don टू शाहरुख खान के फैंस के साथ स्टाइल और एक्शन मूवी पसंद करने वालों को अच्छी लगेगी, लेकिन फिल्म देखते समय जो सिर खपाना नहीं चाहते उनके लिए इसमें कुछ नहीं है। Don टू एक बॉलीवुड फिल्म है जो 21 दिसंबर 2011 को रिलीज हुई थी, जिसे फरहान अख्तर द्वारा निर्मित किया गया था। फिल्म में शाहरुख खान व प्रियंका चोपड़ा मुख्य भूमिका में हैं और लारा दत्ता, Om Puri व कुणाल कपूर सह कलाकार की भूमिका में हैं। यह 2006 में बनी डॉन का दूसरा भाग है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है फरहान अख्तर ने। इसके निर्माता हैं फरहान अख्तर, रितेश सिद्धवानी, शाहरुख खान। यह पटकथा है अमित मेहता, अमित शाह की। कहानी इसमें फरहान अख्तर, अमित मेहता और अमृत शाह की। इसमें अभिनेता हैं शाहरुख खान, प्रियंका चोपड़ा, लारा दत्ता, Om Puri, कुणाल कपूर। इसमें म्यूजिक दिया था शंकर एहसान लॉय ने। इसके छायाकार हैं जेसन बेस्ट। इसका संपादन किया था आनंद सुभारा ने और रितेश सोनी ने। इसके अतिरिक्त है रिलायंस एंटरटेनमेंट और एक्सेल एंटरटेनमेंट। ये रिलीज हुई थी तेईस दिसंबर 2011 को। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसे इक्कीस दिसंबर 2011 को टू डी और थ्री डी में व तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया था। कहानी यूरोपियन ड्रग्स के व्यापारियों के सारे मुखिया फ्रांसीसी रवेरा में एशिया में बढ़ रही एक नई समस्या के बारे में चर्चा करने के लिए मिलते हैं। डॉन यानी शाहरुख खान ड्रग्स को कम दामों पर बेचकर उसका धंधा चौपट कर रहा है। सारे मुखिया खबर फैला देते हैं कि डॉन को मारना होगा। पिछले पाँच वर्षों से डॉन थाईलैंड में रह रहा होता है और एक वीरान टापू पर वेकेन की डिलीवरी लेने जाता है।
एक साधारण लेन देन की जगह उसे वहाँ से भागने के लिए लड़ना पड़ता है, क्योंकि यूरोपियन डीलर्स उसे मारना चाहते हैं। वह बाद में मलेशिया जाकर रोमा यानी प्रियंका चोपड़ा और इंस्पेक्टर मलिक यानी ओम पुरी के सामने आत्मसमर्पण कर देता है। उसे मौत की सज़ा सुनाई जाती है और मलेशियाई कारागृह में भेज दिया जाता है, जहां उसकी मुलाकात पुराने दुश्मन वरधान यानी बोमन ईरानी से होती है। डॉन और वरधान सभी कैदियों को जहर देकर जेल से भाग निकलते हैं और जुरीच पहुंच जाते हैं, जहां डॉन अपनी प्रेमिका और भरोसेमंद साथी आईएएस यानी लारा दत्ता से मिलता है। जुरीच में वह एक लॉकर से सामान निकालते हैं, जिसे केवल वरधान ही खोल सकता है। लॉकर में उन्हें एक टेप मिलती है, जिसमें दीवान यानी Ali Khan euro printing bank डीजेबडी का अध्यक्ष, जो कि फाबियान कोल सिंघानिया को रिश्वत देकर एक प्रतिद्वंदी को मरने के लिए भेजता है। डॉन दीवान को ब्लैकमेल करके उससे बैंक के नक्शे हासिल कर लेता है, ताकि वह बैंक से प्रिंटिंग प्लेटें चुरा सके। दीवान उसे गलत जानकारी देकर उसके पीछे हत्यारों को लगा देता है। डॉन बच निकलने में कामयाब हो जाता है और हत्यारों को अपने साथ काम करने पर मजबूर कर देता है। कोई और रास्ता न होने के कारण दीवान उसे असली जानकारी दे देता है। डॉन और उसकी नई टीम लोगों को बंदी बनाकर बैंक लूटने की योजना बनाती है। प्लेटें चुराने के बाद डॉन को वरधान और उसकी टीम धोखा दे देती है, पर वह बच निकलने में कामयाब हो जाता है। टीम का एक सदस्य समीर यानी कुणाल कपूर डॉन का वफादार होता है। डॉन की योजना के मुताबिक वह पुलिस को बुला लेता है और डॉन पकड़ा जाता है। कई कोशिशों के बावजूद पुलिस बंधक को छुड़ाने में असमर्थ होती है और न चाहते हुए भी डॉन से मदद लेने पर बाध्य हो जाती है, इस शर्त पर कि उसे जर्मनी में पूर्ण स्वतंत्रता दी जाएगी। डॉन और रोमा वरधान तक पहुंचते हैं पहुंचने में सफल होते हैं, परंतु रोमा को गोली लग जाती है क्योंकि वह डॉन को मारने से इनकार कर देती है। इससे जाहिर हो जाता है कि रोमा डॉन को पसंद करती है, इसके बावजूद कि उसने पाँच साल पहले उसके भाई को मारा था। मुठभेड़ में डॉन वरधान और उसके साथियों को हराने में कामयाब होता है। डॉन और रोमा आखिरी बार एक दूसरे को देखते हैं और फिर रुगाइका रोमा को लेकर चले जाती है। डॉन बाद में दीवान की कार में लगाए गए बम में विस्फोट कर देता है। बाद में यह पता चलता है कि डॉन के पास अब भी एक प्लेट मौजूद है, पर पुलिस को लगता है कि वह दीवान के साथ विस्फोट में नष्ट हो गई है। पुलिस अब कुछ नहीं कर सकती क्योंकि डॉन के पास अब पूर्ण स्वतंत्रता है और यह नहीं जानती कि उसके पास प्लेट भी हैं। डॉन पुलिस को एक डिस्क देता है जिससे उसके सभी सभी साथियों की सूची होती है, परंतु हकीकत में उस डिस्क में यूरोपियन ड्रग्स व्यापारियों के नाम होते हैं। सभी व्यापारी पकड़े जाते हैं और डॉन यूरोपियन अंडरवर्ल्ड का शहंशाह बन जाता है। डॉन के दूसरे भाग का विचार फिल्म के रिलीज होते ही फरहान अख्तर ने व्यक्त किया था। बाद में यह अपनी अन्य परियोजनाओं में व्यस्त हो गया। वह शाहरुख खान अपनी कंधे की चोट के चलते ठीक होने के लिए रब ने बना दी जोड़ी और माय नेम is Khan जैसी फिल्मों के लिए अपनी तारीखें दे दी। फरवरी 2010 में अख्तर ने फिल्म की कहानी और जगह तय करने की घोषणा की। डीएनए अखबार से बात करते हुए अख्तर ने कहा कि उसने इस किरदार को इसलिए चुना क्योंकि वह बहुत कुछ कहता है। मैं सीक्वल बनाने का आदी नहीं हूँ।
आपको यह भी तभी करना चाहिए जब आपके पास कोई अच्छी कहानी हो बताने के लिए। Don टू के साथ मैं आखिरकार वह एक्शन फ़िल्म बना सकता हूँ जो मैं हमेशा से चाहता था। Don टू में इस बार अलग लेखकों की टीम बनाई गई, जिसमें अख्तर, अमित मेहता और अमरीश शाह शामिल हैं। पंद्रह नवंबर को खान पहले अभिनेता बन गए जिन्होंने अपना टैटू रजिस्टर करवाया और अपनी बांह पे बना डी का टैटू कॉपीराइट करवाया गया। जर्मन सरकार ने फ़िल्म को थ्री यूरो मिलियन की सहूलियत प्रदान की, जो जर्मनी की राजधानी में चित्रित की गई है। जर्मनी में हुए चित्रीकरण का खर्चा सिक्स यूरो मिलियन हुआ और यह पहली फ़िल्म बन गई जिसे जर्मनी में इतनी बड़ी मात्रा में सहूलियत प्रदान की गई। अगस्त 2011 में यह घोषणा की गई कि फ़िल्म को थ्री में बनाया जाएगा। फ़िल्म की घोषणा करते वक्त ज़ाहिर किया गया कि पिछली फ़िल्म में सभी पात्र अर्जुन रामपाल को छोड़कर अपनी भूमिका में वापस दिखेंगे और लारा दत्ता एक नई भूमिका संभालेंगी। Don 2006 में बनी हिंदी भाषा की फ़िल्म है। इस फ़िल्म का निर्देशन फरहान अख्तर ने और निर्माण रितेश सिधवानी और फरहान अख्तर की कंपनी एक्सेल एंटरटेनमेंट ने किया है। इस फ़िल्म में शाहरुख खान, प्रियंका चोपड़ा और अर्जुन रामपाल मुख्य किरदार में हैं और उनके साथ बोमन ईरानी, ईशा कोप्पिकर और ओम पुरी सहायक भूमिका में हैं। यह 1978 में बनी इसी नाम से फ़िल्म का दोबारा निर्माण है। इसे 20 अक्टूबर 2006 को सिनेमाघरों में दिखाया गया था। इस फ़िल्म की लागत थी 35 करोड़ रुपए। आइए जानते हैं इस फ़िल्म की कहानी के बारे में। इस फ़िल्म में हमें दिखाया जाता है कि डिप्टी कमिश्नर डी सिल्वा यानी बोमन ईरानी को शहर में सिंघानिया और डॉन यानी शाहरुख खान को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। एक दिन पुलिस की मुठभेड़ में डॉन काफ़ी घायल हो जाता है और कोमा में चला जाता है, जिससे वो डी सिल्वा के कब्जे में आ जाता है। डी सिल्वा की मुलाकात डॉन जैसे दिखने वाले विजय यानी शाहरुख खान से होती है। वो डॉन के बाकी साथियों को पकड़ने के लिए उसे नकली डॉन बनने को राजी करा लेता है। वो उससे वादा करता है कि वो दीपू यानी तनय छेड़ा को अच्छे स्कूल में दाखिला करा देगा। वहीं दीपू का पिता जसजीत यानी अर्जुन रामपाल जेल से छूट जाता है और डी सिल्वा को मारकर अपनी बीबी के मौत का बदला लेने की सोचते रहता है। विजय को अस्पताल में भर्ती कर दिया जाता है और वहाँ डॉक्टर अशोक गिलवानी समान चोट के निशान लगाता है और वहाँ डॉक्टर अशोक गिलवानी समान चोट के निशान लगाता है जैसे कि डॉन के होते हैं। डॉन की मौत हो जाती है। विजय अब डॉन के रूप में उनके गैंग में शामिल हो जाता है। डी सिल्वा उसे कंप्यूटर डिस्क हासिल करने को बोलता है, जिसमें उनके सारे काले कारनामे दर्ज हैं। जब विजय को वो डिस्क मिल जाती है, तभी रोमा यानी प्रियंका चोपड़ा उस पर हमला करती है और अपनी बहन कामिनी यानी करीना कपूर के मौत का बदला लेने की कोशिश करते रहती है, जिसे डॉन ने मार दिया था। उसी समय डी सिल्वा आता है और उसे रोककर बताता है कि यह डॉन नहीं बल्कि विजय है विजय वो डिस्क डी सिल्वा को देते हुए बताता है कि सभी गैंग के लोग एक जगह इकट्ठे होने वाले हैं। पुलिस उनके अड्डे में आ जाती है और पुलिस की मुठभेड़ में डी सिल्वा की मौत हो जाती है और पुलिस विजय को गिरफ्तार कर लेती है। विजय की असली पहचान जानने वालों की मौत हो जाने के बाद वो किसी भी तरह साबित नहीं कर पाता कि वह विजय है, लेकिन उसके साथ काम करने वाले गैंग के सदस्य जान जाते हैं कि यह डॉन नहीं है, जिससे उनके बीच लड़ाई होती है। विजय वहां से भाग निकलने में सफल हो जाता है और वो रोमा से मिलता है ताकि डिस्क प्राप्त कर वो अपने आप को बेकसूर साबित कर सके। वही जसजीत डिस्क की तलाश में डी सिल्वा के अपार्टमेंट में आता है। वहां उसे फ़ोन कर कॉल आता है और कोई उससे कहता है कि अपने बेटे को दोबारा देखना चाहते हो तो वो डिस्क उसके हवाले कर दो। उसे पता चलता है कि डी सिल्वा जीवित है और वो असल में वर्धन है, जो विजय का इस्तेमाल कर अपने प्रतिद्वंदी के राज जानना चाह रहा था। बाद में जसजीत और विजय के बीच लड़ाई होती है, पर बीच में दीपू आकर उन दोनों को रोक देता है और जसजीत को बताता है कि उसके नहीं रहते समय उसका सारा देखरेख विजय ही कर रहा था। जसजीत भी विजय और रोमा के साथ हो जाता है और उन दोनों को वर्धन की असल पहचान के बारे में भी बताता है। वे लोग योजना बनाते हैं कि जिसके तहत वर्धन को फ़ोन कर जसजीत बात करने के लिए बुलाता है और वे तीनों इंटरपोल को भी इस बात की खबर कर देते हैं। वर्धन के आने के बाद विजय और वर्धन के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है और बीच में इंस्पेक्टर विशाल मलिक यानी ओमपुरी भी आ जाता है। वर्धन को गिरफ्तार कर लिया जाता है और घायल विजय को अस्पताल में ले जाया जाता है। उसे अस्पताल में ले जाते समय रोमा उससे प्यार का इकरार करती है। अंत में दिखाया जाता है कि असल में डॉन हमेशा से जीवित ही था, जो इस पूरे वक्त विजय बनकर फिर रहा था। फिर दिखाया जाता है कि किस प्रकार अस्पताल में वो ठीक होकर वर्धन और विजय के बीच हुई बातचीत सुन लेता है। जब विजय का ऑपरेशन हो जाता है तो कुछ समय के लिए जब वर्धन और डॉक्टर अशोक कमरे में नहीं रहते, तभी वो जगह बदल देता है और विजय को मार देता है। बाद में यह भी पता चलता है जो सीडी पुलिस को मिली है वो असली नहीं है। वर्धन और सिंघानिया के हटने के बाद अब पूरे एशिया के ड्रग तस्करी का डॉन अकेला बादशाह बन चुका है। डॉन अब हवाई अड्डे में अनीता यानी ईशा कोपिकर से मिलता है तो वह जाते हुए बोलता है कि डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है और इसी के साथ स्क्रीन काला हो जाता है और फिल्म ख़त्म हो जाती है। आगे का भाग हमें Don 2 में दिखाया जाता है। इस फिल्म में शाहरुख खान ने डॉन यानी विजय की भूमिका निभाई है। प्रियंका चोपड़ा ने रोमा की भूमिका निभाई है। अर्जुन रामपाल ने जसजीत आहूजा की भूमिका निभाई है। बोमन ईरानी ने एसीपी डी सिल्वा वर्धन की भूमिका निभाई है। ईशा कोपिकर ने अनीता की भूमिका निभाई है। ओमपुरी ने इंस्पेक्टर विशाल मलिक की भूमिका निभाई है। पवन मल्होत्रा ने नारंग की भूमिका निभाई है। साथ में और भी इसमें किरदार थे। इस फिल्म में संगीत जावेद अख्तर द्वारा लिखा गया था और सारा संगीत शंकर एहसान लाय द्वारा रचित था। इस फिल्म में कुल छः गाने थे, जिनके बोल हैं आज की रात, मैं हूँ डॉन, मोरिया रे, ये मेरा दिल, खाई के पान बनारस वाला डॉन द थीम, जिसे गाया था महालक्ष्मी अय्यर, अलीशा चिनाय, सोनू निगम, शान, शंकर महादेवन, सुनिधि चौहान, उदित नारायण, शाहरुख खान। आइए जानते हैं इसकी कमाई के बारे में। इस फिल्म ने भारत में एक करोड़ तैंतालीस लाख डॉलर का बिजनेस किया था और इसने अमेरिका में लगभग बाईस लाख डॉलर का बिजनेस किया था और इसमें यूनाइटेड किंगडम, आयरलैंड और माल्टा में अट्ठाईस लाख डॉलर का बिजनेस किया था। इसने भारत में लगभग एक करोड़ तैंतालीस लाख डॉलर का बिजनेस किया था। अमेरिका में इसने बाईस लाख डॉलर का बिजनेस किया था। यूनाइटेड किंगडम और आयरलैंड और माल्टा में इसने लगभग अट्ठाईस लाख अट्ठाईस लाख डॉलर का बिजनेस किया था। साथ ही ऑस्ट्रेलिया में इसने लगभग दो लाख तैंतीस हज़ार का तैंतीस हज़ार डॉलर का बिजनेस किया था। साथ ही न्यूजीलैंड में इसने बावन हज़ार का बिजनेस किया था। इस तरह से इस फिल्म ने लगभग एक करोड़ छियानवे लाख डॉलर का बिजनेस किया था। Don the chase begins again, जिसे केवल डॉन के नाम से जाना जाता है, फरहान अख्तर द्वारा निर्देशित 2006 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन थ्रिलर फिल्म है। फिल्म का निर्माण रितेश सिधवानी और अख्तर की प्रोडक्शन कंपनी एक्सेल एंटरटेनमेंट ने किया था। फिल्म में शाहरुख खान को टाइटैनिक एंटी हीरो और प्रियंका चोपड़ा को रोमा के रूप में दिखाया गया है, जबकि अर्जुन रामपाल, ईशा कोप्पिकर, बोमन ईरानी, पवन मल्होत्रा, राजेश खट्टर और ओम पुरी सहायक भूमिकाओं में दिखाई देते हैं। करीना कपूर की स्पेशल अपीयरेंस डॉन उसी शीर्षक की 1978 की फिल्म का रिबूट संस्करण है और टाइटैनिक अपराधी के हमशक्ल का अनुसरण करता है, जिसे पीछा करने में घायल होने के बाद और ड्रग माफिया पर खुफिया जानकारी इकट्ठा करने के लिए एक गुप्त मिशन पर भेजा गया है। एक नए दृष्टिकोण से फिल्म का रीमेक बनाने में अख्तर मूल फिल्म को एक समकालीन शैली और उपचार देना चाहते थे और एक ऐसी फिल्म बनाना चाहते थे जिसके बारे में उनका मानना था कि यह आधुनिक समय के लिए पूरी तरह से अनुकूल होगी। निर्देशक के बारे में अधिकार खरीदे और मूल फिल्म और इसके कलाकारों और चालक दल और सामान्य रूप से 1970 के दशक के लिए एक श्रद्धांजलि के रूप में अपने अनुकूलन की कल्पना की। उन्होंने अपने पिता जावेद अख्तर के साथ पटकथा का सहलेखन किया, जिन्होंने सलीम जिन्होंने सलीम खान के साथ मूल पटकथा भी लिखी थी। उन्होंने मूल कथानक को रखा, लेकिन कुछ बदलाव पेश किए, जिनमें एक अंतर्राष्ट्रीय सेटिंग और एक अलग अंत शामिल था। प्रमुख फोटोग्राफी मुंबई में शुरू हुई। मलेशिया जाने से पहले जहां 80 परसेंट फिल्मांकन किया गया था। जावेद अख्तर के गीतों के साथ साउंडट्रैक शंकर एहसान लॉय द्वारा रचित था। Don the chase begins again 20 अक्टूबर 2006 को रिलीज हुई थी, जो दिवाली के त्योहारी सीजन के साथ मेल खाती है। सलमान खान, अक्षय कुमार और प्रीति जिंटा अभिनीत जान मन के साथ टकराती है। यह एक बड़ी व्यावसायिक सफलता साबित हुई, जिसने बॉक्स ऑफिस पर 400 मिलियन के उत्पादन और विपणन बजट के मुकाबले 1.6 बिलियन से अधिक की कमाई की। इस प्रकार यह 2006 की पांचवीं सबसे अधिक कमाई करने वाली हिंदी फ़िल्म बन गई। इसे समीक्षकों ने प्रशंसा के साथ सकारात्मक समीक्षा मिली। इसके action sequence, sound track, production design, cinematography और खान और चोपड़ा के प्रदर्शन के लिए Nestle international fantastic film festival में डॉन ने सर्वश्रेष्ठ एशियाई फ़िल्म का पुरस्कार जीता। फ़िल्म को बानवे फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता सहित नौ नामांकन भी प्राप्त हुए थे। डॉन टू नामक सीक्वल को तेईस दिसंबर 2011 को रिलीज़ किया गया था। इस फ़िल्म में हमें दिखाया जाता है कि कुआलालंपुर में मलेशिया में स्थित अवैध नशीली दवाओं का व्यापार फल फूल रहा है। पुलिस उपायुक्त डी सिल्वा की अध्यक्षता वाली एक टीम कार्नेल नेता सिंघानिया के प्रबंधक मार्क डोनाल्ड यानी उर्फ़ डॉन को पकड़ने के लिए उनके संचालन को लक्षित करती है। सिंघानिया एक मृत किंगपिन के दो लेफ्टिनेंटों में से एक है, जिसे बोरिस के नाम से जाना जाता है। दूसरे हैं वर्धन। गिरोह छेड़ने की कोशिश करने के बाद डॉन ने अपने एक करीबी सहयोगी रमेश को मार डाला। रमेश की मंगेतर कामनी ने पुलिस की मदद करने का फैसला किया। वह उसे फंसाने की कोशिश में खुद को चारा के रूप में इस्तेमाल करती है, लेकिन डॉन उसकी योजना के बारे में जानकर उसे मार डालता है। रोमा रमेश की बहन अपने भाई और भाभी की मौत का बदला लेने की योजना बनाती है और डॉन के गिरोह में शामिल हो जाती है। पुलिस से बचने की कोशिश में डॉन घायल हो जाता है और कोमा में चला जाता है। डी सिल्वा को विजय नाम का एक हमशक्ल मिलता है और वह उसे अपने मिशन में शामिल होने के लिए कहता है। विजय सहमत हो जाता है जब डी सिल्वा दीपू को स्कूल में भर्ती कराने का वादा करता है। एक लड़का विजय की देखभाल करता है। इस बीच एक सूचना प्रौद्योगिकी और दीपू के पिता समजीत को जेल से रिहा कर दिया जाता है। वह अपनी ही पत्नी की मौत का बदला लेने के लिए डी सिल्वा को मारने की योजना बनाता है। कई साल पहले जसजीत को एक अज्ञात हमलावर ने पकड़ लिया था, जिसने अपनी अपहृत पत्नी को बचाने के लिए उसके साथ सौदा किया था। हालाँकि डी सिल्वा ने उसे पकड़ लिया और जसजीत सिंह पर और जसजीत पर विश्वास करने से इनकार कर दिया। उसके पैर में गोली मार दी और उसे स्थायी लंगड़ा कर दिया। गिरफ्तारी के कुछ समय बाद ही जसजीत की पत्नी की मौत हो गई। अस्पताल में एक डॉक्टर विजय को डॉन के समान निशान देता है। जब विजय जब ऑपरेशन के बाद डॉन की अचानक मृत्यु हो जाती है तो बहाना शुरू हो जाता है। डॉन बनकर विजय गिरोह में शामिल हो जाता है। डी सिल्वा ने विजय को ड्रग कार्टेल के बारे में विवरण वाली एक कंप्यूटर डिस्क खोजने के लिए कहा। जब विजय को पता चलता है तो रोमा उसे मारने का प्रयास करती है, लेकिन डी सिल्वा उसे डॉन की असली पहचान बताता है और वह मदद करने के लिए सहमत हो जाती है। विजय ने डी सिल्वा को डिस्क सौंप दी। डी सिल्वा सिंघानिया की हत्या कर देता है और पुलिस विजय को गिरफ़्तार कर लेती है।
गोलीबारी में डी सिल्वा मारा जाता है, जिससे विजय तबाह हो जाता है, क्योंकि डी सिल्वा ही एकमात्र व्यक्ति था जो यह साबित कर सकता था कि वह असली डॉन नहीं है। अपनी असली पहचान का पता चलने पर डॉन के सहयोगी उसके खिलाफ हो जाते हैं। विजय बच निकलता है और रोमा से मिलता है ताकि वह डिस्क वापस पा सके और अपनी बेगुनाही साबित कर सके। जसजीत को डी सिल्वा के अपार्टमेंट में डिस्क मिली। उसे एक फ़ोन आता है और कहा जाता है कि उसे डिस्क को उन लोगों के पास लाना है जो दीपू को बंधक बना रहे हैं। उसे पता चलता है कि डी सिल्वा हमेशा जीवित रहा है और वास्तव में वर्धन बोरिस का अन्य लेफ्टिनेंट है, जो सिंघानिया तक पहुँचने के लिए विजय का उपयोग कर रहा है। जसजीत दीपू के साथ फिर से मिल जाता है और विजय और रोमा के साथ मिल जाता है। तीनों एक योजना के साथ आते हैं और इंटरपोल को सूचित करते हैं। युद्ध में विजय वर्धन पर हावी हो जाता है, लेकिन इंस्पेक्टर विशाल मलिक द्वारा बाधित किया जाता है, जिससे वर्धन को गिरफ्तार कर लिया जाता है। विजय बरी हो जाता है और रोमा उसके प्रति अपने प्यार का इजहार करती है। बहुत देर से उसे पता चलता है एक मोड़ के अंत में कि उसके साथ खिलवाड़ किया जा रहा था। डॉन जीवित है और विजय होने का नाटक कर रहा था। अस्पताल में डॉन ने वर्धन और विजय की योजना सुन ली थी। विजय के ऑपरेशन के बाद डॉन ने उसके साथ उसका उसका साथ स्थान बदल लिया और विजय के ग्लूकोज प्रवाह में डायनाजेपाम की अत्यधिक मात्रा का इंजेक्शन लगा दिया, जिससे उसकी मृत्यु हो गई और डॉक्टरों को लगा कि यह डॉन था जो मर गया। डॉन ने पुलिस को जो डिस्क दी थी वह फर्जी थी।